हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं एक पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड जिसका नाम है Electrosteel Castings Ltd. ठीक है, तो कंपनी के बारे में जानेंगे, इसके फंडामेंटल के बारे में जानेंगे। आप देख भी पा रहे हो एक सौ साठ रुपये पे शेयर है, लगभग 4.86% ये लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बढ़ता हुआ नजर आया है। क्या लेना चाहिए, बेचना चाहिए, सारे लेवल्स आपके लिए प्रस्तुत करता हुआ नजर आऊंगा, बट स्टिल याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीजों को सीखना है और सीखेंगे तो पैसा बनेगा, इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। ठीक है, और सीखने का तरीका क्या है, सीखने का तरीका वीडियोस है, जितना वीडियोस देखेंगे उतना सीखने को मिलेगा। एक एक करके वीडियोस देखिए, लास्ट तक देखिए, क्योंकि याद रखिए पैसा कमाना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी और उसके लिए आपको डूबना पड़ेगा STOCK MARKET में। जब डूबोगे ना, स्टार्टिंग में डूबना पड़ेगा, बाद में आराम से पैसे बनेंगे। ठीक है ना, तो स्टार्टिंग में डूबना पड़ेगा और डूबने के लिए सीखे। दूसरा, आप हमारे, आ, हमारा कोर्स कर सकते हो, यहाँ जहाँ पर basics to advance technical research fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, किस लिए लेना है, शेयर क्यों भागते हैं, शेयर क्यों गिरते हैं, ये सारे के सारे आंसर आपको मिलेंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग में, strategy use in stock market है, ऑनलाइन नोट सब कुछ दिया जाएगा। एक बार कोर्स किया तो याद रखिए एक साल जैसे मैंने आपको बताऊंगा उसके हिसाब से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, किसी के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, आप खुद समझ पाएंगे कि STOCK MARKET है क्या और किस तरीके से चलता है। इसके अलावा काम करना है किसी को तो इन्हीं नंबरों पे double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पे कॉन्टैक्ट करें। पोर्टफोलियो तीन लाख, चार लाख, पचास लाख, पचास, एक करोड़ जितना ही बड़ा हो आप कॉन्टैक्ट करके देखिए, बात करके देखिए, बात हमारे बीच में जमेगी तो हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे। ओके, आप एक बार ट्राई कर सकते हैं। बाकी किसी का छोटा पोर्टफोलियो भी है तो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, Electrosteel Castings, ठीक है, इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें कर रहे हैं। तो क्या इससे रिलेटेड कभी हमने वीडियो बनाई है? सबसे पहले तो हम यहाँ पर इसे देख लेते हैं, ठीक है, ताकि हमें एक आइडिया लग जाए। तो Electrosteel Castings, यहाँ पर Electrosteel Castings शायद हमने इससे रिलेटेड वीडियो नहीं बनाई, चलो ठीक है, कोई परेशानी नहीं है। तो मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, उस चीज़ को आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। ये हमारा ग्रुप है by Electrosteel Casting, keep S L forty four rupees point nine, all big money made through risk management, remember follow S L. ठीक है, तो यहाँ पर देखिए तीस मई दो हज़ार तेईस, तो तीस मई दो हज़ार तेईस लगभग लगभग यहाँ पर ये तारीख थी। ठीक है, उस टाइम प्राइस सैंतालीस रुपये छियालीस रुपये के आसपास चल रहा था, जहाँ पर दो रुपये का रिस्क था, हमने यहाँ पर ये शेयर दिया था। वहां से आप देखेंगे तो लगभग टू फिफ्टी नाइन परसेंट ये शेयर भाग चुका है। ठीक है, दूसरी बात यहाँ पर आप दोबारा देखिए, ठीक है, एक बार बताने के बाद दोबारा आप देखेंगे तो दोबारा इस शेयर को बताया गया कब, लगभग लगभग दस दस ग्यारह दो हज़ार तेईस, मतलब नव, नवंबर और सितंबर में, नवंबर में बताया गया था, ठीक है, दस नवंबर मान के चलते हैं। दस नवंबर पे आप देखेंगे तो नाइन्टी रुपीज़ के आसपास ये शेयर था, दस नवंबर के आसपास। हाँ देखिए यहाँ पर, ठीक है ना, इस शेयर को हमने दोबारा बताया और उसके बाद भी देखेंगे तो उसके बाद दोबारा और भागता हुआ नजर आया, ठीक है। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि केवल एक बार नहीं, इस, इस शेयर को हमने छह बार यहाँ पर बार बार रिपीट किया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा भी है five months and few days complete and now share is ninety six rupees, today announce good number ready for the another rally pending. तो यहाँ पर देखिए अनदर रैली पेंडिंग जो लिखा वो भी यहाँ पर अचीव होता हुआ नजर आया। तो इस तरीके से हम यहाँ पर क्या करते हैं, काम करते हैं। अगर आप चाहे ऐसे शेयर जो कि यहाँ पर आप मतलब कहते हैं ना कि पक रहा है, जो भागने को तैयार है, ऐसे शेयरों में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो इन नंबरों पे, साथ में काम करेंगे तो आपका पैसा बनता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, Electrosteel Casting Limited market cap की बात करें तो नौ हजार चार सौ निन्यानवे करोड़ रुपए की कंपनी है, ठीक है। तो स्मॉल कैप शेयर है और हमारे चैनल का नाम भी क्या है, I am small cap investor. तो हम इन हमारी एक्सपर्टीज है ना वो स्मॉल कैप शेयरों में ही है। दूसरी बात करें, कंपनी देखिए is engage in the business of manufacturing ductile iron DI pipes, okay, as as well as ductile iron fitting, cast iron pipes and produces and supplies pig iron. तो अलग अलग तरीके के आयरन्स और आयरन पाइप और उनकी फिटिंग से रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। इनकी वेब वेबसाइट पर विजिट करना तो आपको समझ में आ जाएगा कंपनी किस तरीके से काम कर रही है। कंपनी का इंडिया में 73% और आउट ऑफ इंडिया से यहाँ पर लगभग 27% का यहाँ पर बिजनेस होता हुआ नजर आया है। पूरा एक आइडिया लग जाएगा इनके प्लांट क्या है, इनका कैपेक्स क्या है, क्या यहाँ पर प्लांट काम चल रहा है, इनके जो क्लाइंट है वो कौन-कौन है, कहाँ कहाँ पर है, पूरा एक आइडिया लग जाएगा। तो जाके एक बार विजिट कर लीजिए इनकी वेबसाइट को। इंडस्ट्री पी 28, इंडस्ट्री इसका पी 22, तो अभी भी सस्ता नजर आता है, बट हमेशा की तरह <clears throat> मैं हमेशा यही कहता हूँ कि पी के बेस पे काम नहीं करना। पी ज़्यादा है तो नहीं भागेगा, पी कम है तो भागेगा या गिर जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता। तो पी को छोड़ दीजिए, जो भी पी की बातें करता है वो बेवकूफ़ है एक तरीके से, इससे समझिएगा। आर ओ सी आर ओ ई की बात करें तो हमेशा मैं कहता हूँ यहाँ पर आर ओ सी आर ओ ई को भी देखने की जरूरत नहीं है, अच्छा नहीं है, ठीक है, बीस के ऊपर अच्छा माना जाता है, बट स्टिल जब शेयर प्राइस बढ़ेगा तो आर ओ सी आर ओ ई खुद बढ़ता हुआ नजर आएगा, तो इसे भी इग्नोर करते हैं, ठीक है। यहाँ पर बात करें 161 का 52 week high, all time high अभी लगाया है, इंट्रिंसिक वैल्यू को टच कर दिया है, एक की फेस वैल्यू है, डिविडेंड भी देती है, 54% के आसपास का डेट भी है। कंपनी के ने यहाँ पर लगभग 12.5% शेयर यहाँ पर प्लेस कर रखे हैं, जो कि इशू वाली बात नहीं है। कंपनी के यहाँ पर नंबर्स की बात करें, Q3 के नंबर आने वाले हैं, कब आएंगे यहाँ पर देख लीजिएगा, बट स्टिल यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी का परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कंपनी साढ़े सात सौ करोड़ की सेल्स से लगभग यहाँ पर 2000 करोड़ की सेल्स तक पहुंच चुकी है। नेट प्रॉफिट देखेंगे जो घाटे में था वो यहाँ पर लगभग 175 करोड़ का हाईएस्ट एवर प्रॉफिट पर पहुंच गई है। ईपीएस लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, कंपनी के मार्जिन सुधरते हुए नजर आ रहे हैं। ये सभी चीजें बता रही थी कि कंपनी यहाँ पर अच्छा यहाँ पर भागती हुई नजर आएगी। As well as yearly performance company की आप देखेंगे ये समझ में आएगा। नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट देखिए हाईएस्ट एवर पे चल रही है। एज वेल एज रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के पास 4500 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है। बोरोइंग है जो कि एक कंसर्न हो सकता है आने वाले टाइम में, बट स्टिल जब तक कंपनी अच्छा कर रही है तब तक इसे डरने की जरूरत नहीं है और आगे बोरोइंग को कम कर देती है, अब तो पॉजिटिविटी इसके लिए होगी। वर्किंग प्रोग्रेस में लगभग बारह सौ इक्यासी करोड़ रुपए लगा रखे, जो कि पॉजिटिव चीज है, जो कि आने वाले टाइम में इस कंपनी को और अच्छा खासा बढ़ाते हुए नजर आ सकते हैं। इन्वेस्टमेंट है अच्छा खासा 391 करोड़ का, कैश भी है 388 करोड़ रुपीस का। एज वेल एज कैश की बात करें पॉजिटिव कैश फ्लोज नजर आते हैं। प्रमोटर्स का 44.8% के शेयर 44.08% के घटते हुए नजर आए हैं 2021 के अकॉर्डिंग, बट स्टिल अच्छी खासी होल्डिंग है। एफआईज की होल्डिंग यहाँ पर देखेंगे लगातार बढ़ी है और इस पर्टिकुलर क्वार्टर में भी 3% की बढ़ती हुई नजर आई है। और पब्लिक की होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर देखिए कम होते हुए नजर आए और हमेशा पब्लिक का कम होना, एफ आईज, डी आईज और प्रमोटर्स का बढ़ना हमेशा पॉजिटिविटी की तरफ ही इशारा करता हुआ नजर आता है। यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी का ट्रेड, तो यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स जो थे 2020 से लगातार यहाँ पर बाइंग करते हुए नजर आ रहे थे, ठीक है। यहाँ पर कुछ डेजिग्नेटेड पर्सन ने कुछ शेयर यहाँ पर बेचे, उसे इग्नोर करिए। ओके, एज वेल एज बात करते हैं यहाँ पर 2024 में, तो देखिए दो पच्चीस जनवरी को ही लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, ठीक है, यहाँ पर एक पर्टिकुलर ग्रुप ने अपने वारंट्स को कन्वर्ट कराया है 3.97% के वारंट्स, ठीक है ना। तो इस चीज का भी एक पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आया, जिसकी वजह से शेयर यहाँ पर 5% भागता हुआ नजर आया, ठीक है। तो अभी क्या नजर आता है इस पर्टिकुलर शेयर में? नजर आता है कि अच्छा खासा बैलेंस शीट है, सब कुछ अच्छा नजर आता है, ठीक है। एक बार इस बार आप कंपनी के रिजल्ट देखेंगे, उसके बाद एक आइडिया लगता हुआ नजर आएगा कि कंपनी में यहाँ पर एग्जैक्टली क्या चलता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि इसी तरीके से आप, आपको ऐसे रिसर्च वाले, ऐसे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर, ऐसे छोटे शेयर जो आपके पैसे बना दे, है ना, तो आप क्या कर सकते हैं, इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं, साथ में काम कर सकते हैं, ठीक है। आ, आप एक बार बात करके देखिए, आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली क्या चलता हुआ नजर आ रहा है। बेसिक्स टू एडवांस पूरा कोर्स है, ठीक है, इसे आप कर सकते हैं, इन नंबरों पे कांटेक्ट करके सीख सकते हैं। सीखेंगे तो पैसा बनेगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन देते नहीं है, तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करके आप सीख सकते हैं, हम साथ काम कर सकते हैं। एज वेल एज इन यहाँ पर नीचे आप जाएंगे तो वीडियोस को देखिए, सीखिए और लाइक comment share सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, ताकि ऐसे वीडियोस और आपको मिलते रहे।
अब बात करेंगे चार्ट के से चार्ट क्या कहता है? देखिए शेयर ऑलरेडी लगभग ढाई सौ परसेंट भाग गया है। ढाई सौ परसेंट भाग गया तो और नहीं भागेगा, ऐसा कोई कोई डिक्शनरी कहती नहीं है, तो इस चीज़ को भी याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर हम देखें तो शेयर लगभग लगभग ढाई सौ रुपये तक जा सकता है, ठीक है। अच्छी खासी अपसाइड अभी भी बची हुई है। यहाँ पर आप देखेंगे एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया था 102 पे। अगर मैं इस यहाँ पर जाता हूँ तो उसके हिसाब से जो हमारे टारगेट आ रहे हैं वो टारगेट भी देख लीजिए, लगभग दो सौ रुपये के आसपास के टारगेट है। तो अभी भी चालीस पचास रुपये की अपसाइड यहाँ पर बची हुई है, ठीक है। चालीस से लेकर सौ रुपये की अपसाइड यहाँ पर बची हुई है, इस चीज़ को याद रखिएगा, पहली बात। दूसरी बात, क्या हमें इस शेयर को अभी लेना चाहिए? तो मैं आपसे कहूँगा कि ये शेयर अब बहुत महंगा हो चुका है फिलहाल की डेट में, ठीक है। यहाँ से एक छोटी सी गिरावट हो भी सकती है, ठीक है, बीस तीस रुपए नीचे आता है उस टाइम आप एक बार सोच सकते हो। और वो भी एक पर, एक जब इतनी सारी चीज़ें भाग जाती है ना तो एक पर्टिकुलर स्टॉप लॉस लगा के आप यहाँ पर देख सकते हो, सोच सकते हो इस पर्टिकुलर शेयर के रिलेटेड, या फिर वेट करिए एक बार इसके रिजल्ट आने दीजिए, उसके बाद यहाँ पर देखिएगा। और टारगेट मैं आपको बता चुका हूँ कि शेयर यहाँ तक जा सकता है, बट स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, ये मेरे खुद के लेवल है, ठीक है। मुझे लगता है कि अगर ये शेयर दोबारा बी पंद्रह से बीस रुपए गिरता है उसके बाद इसमें एक लेने की अपॉर्चुनिटी दोबारा बन सकती है, और एक बार रिजल्ट आ जाएंगे तो डायरेक्शन भी पता चल जाएगी कि ये किसकी तरफ भाग रहा है। बट स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो अच्छी लगे लाइक comment share करिए। ऐसे ही 2023 में हमने मल्टीपल स्टॉक्स यहाँ पर बाई किए हैं, हमारे पास थे, मेरे क्लाइंट्स के पास अभी भी है शायद ये इलेक्ट्रो स्टील, ठीक है, मेरे पास नहीं है, मैंने यहाँ पर पहले ही निकाल दिया था, बेच दिया था स्विंग करके। बट स्टिल याद रखिएगा, इससे बेहतरीन शेयर भी हमने यहाँ पर देखे हैं, सब कुछ देखा है, ऐसे शेयर हमने निकाले भी है। आप साथ में जब काम करेंगे ना तो आपको समझ में आएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिएगा। Thank you so much, God bless.